सेना की ट्रेनिंग के बाद पहली बार रांची लौटे दोनी लेकिन पतनी साक्षी इस बात से हैं परेशान टीम इंडिया के पूर्व कप्तान महेंदर सिंग दोनी गरुवा की रात अपने ग्रिह शहर रांची पहुँचे सेना की ट्रेनिंग के बाद पहली बार दोनी रांची आये हैं एरपोर्ट पर महेंदर सिंग दोनी प्रशंसकों के बीच नजर आये और उनके फोन से सेल फी भी ले दोनी के साथ उकी पतनी साक्षी भी नजर आई महिंद्र सिंग दोनी अपनी नई जीब ग्रेंट चेरोकी की सवारी करते नजर आए मालुम हो कि पिछले दिनों उनकी पतनी साक्षी ने कार की एक तस्वीर इंस्टाग्राम पर पोस्ट किया था और लिखा था की माही आपको कार मिस्ट कर रही है महिंद्र सिंग दोनी वर्ल्ड कप के बाद कश्मीर में सेना के साथ ड्यूटी पर थे जिसके बाद से वेहरांची नहीं लोटे थे दोनी ने सेना की विक्टर फोर्स के साथ 15 दिन ट्रेनिंग की दोनी ट्रेनिंग के दोरान जवानों के साथ रहे और उनके लिए किसी तरह का कोई स्पेशल इंतजाम नहीं किया गया था उन्होंने इस दोरान पेट्रोलिंग, गार्ड और पोस्ट ड्यूटी की जिम्मेदारी भी निभाई दोनी के इतने दिनों के बाद अपने घर लोटने की वज़े से साक्षी बेहत खुश है और दोनी को रिसीव करने के लिए खुद एयरपोर्ट पहुँची साक्षी पिछले कुछ दिनों से साक्षी रांची में है और बिजली की आंक मिचौली से परेशान है उन्होंने अपनी इंस्टाग्राम में बिजली की आंक मिचौली से परेशान होकर एक पोस्ट डाला था जिसमें संबंदित अधिकारी से वंटी की गई थी कि बिजली विवस्था दुरस्त की जाए साक्षी दोनी ने बिजली की कटोती से परेशान होकर ट्वीट गिया कि राची में लोग प्रत्य एक दिन बिजली कटोती का अनुभव करते हैं इसकी रेंज चार से साथ घंटे की होती है साक्षी ने अपने ट्वीट में लिखा कि पांच घंटे से बिजली न होने का कोई कारण नहीं है मोसम भी अच्छा है और कोई त्योहार नहीं है